अब काफी सारी मूवीज और सीरीज देखने के बाद दिमाग को चाहिए होता है या तो वो रेस्ट करे या फिर उसको कुछ देखने को मिले जो हटकर हो। तो आज की इस वीडियो में चर्चा करेंगे arcane league of legends series के बारे में, animated series के बारे में। ये एनिमे नहीं है, एक animated series है। इसमें टोटल नाइन एपिसोड हैं, फर्स्ट सीजन ही आया है netflix पर, आप इसको देख सकते हो। और हर एपिसोड तकरीबन 40 मिनट के आसपास है, मतलब आप इसका डबल कर लो। जो एक नॉर्मल एनिमे सीरीज होती है उसका जो एक एपिसोड होता है वो 20 मिनट के आसपास होता है, इसका 40 मिनट से भी ज्यादा है, 44 मिनट का भी हो जाता है। तो यानी जस्ट डबल है, यानी 9 का अगर आप डबल करते हैं यानी 18 एपिसोड बन जाते हैं एक एनिमे सीरीज के अकॉर्डिंग अगर बात करूं तो। आ, काफी लंबा सीरीज मतलब एक एपिसोड है जो कोई भी टाइम मतलब ऐसा लगेगा नहीं आप लोगों को कि कहीं बोर कर रहा है। अभी आते हैं उस चीज के ऊपर, तो मेन फोकस करते हैं अपना इसकी कहानी क्या है। कहानी ओके, तो मैंने काफी सोचा, काफी ये सोचा कि मैं ये स्टोरी कैसे एक्सप्लेन करूं। हाँ, ऐसा नहीं है कि मुझे एक्सप्लेन करनी नहीं आती, मतलब आती है, इसके अंदर शब्द नहीं मिल रहे थे मुझे कि यार ये वाली चीज बताऊं या ये वाली बताऊं, क्योंकि इसमें बहुत सारी चीजें हैं, कोई पर्टिकुलर कोई पर्सन नहीं है। हाँ है, दो पर्सन है, लेकिन उनसे ज्यादा मतलब कि उनके ऊपर भी फोकस है, साथ ही साथ कुछ और कैरेक्टर्स भी हैं, उनके ऊपर भी एक अच्छा फोकस किया गया है और स्टोरी को वेल बैलेंस रखा गया है यहाँ पे। तो मैंने काफी चीजें सोच समझ कर एक अध्ययन करने के बाद मैंने किया, मैंने मैंने मतलब लिखा लिखा मैंने तो मैंने लिखा कि भैया हाँ ऐसे ऐसे बोल देते हैं, आप लोगों को भी समझ में आ जाएगा। तो मैंने चीजें लिखी हुई हैं, वैसे ही मैं आप लोगों के साथ चर्चा कर लेता हूँ। ये लिखना इसलिए पड़ता है कि यार भूल ना जाए। ओके, स्टार्ट करते हैं। एक एक देश, एक ऐसा देश जो काफी ज्यादा प्रोग्रेसिव देश है और काफी ज्यादा टेक्नोलॉजी में आगे है, जो वहां के जो उस देश को चलाने वाले जो प्रशासनिक अधिकारी हैं, जिसको एक काउंसलर कहते हैं, तो मतलब कि छह सात काउंसलर मिलकर उस देश को चला रहे हैं। अपने देश में नई नई टेक्नोलॉजी लाने की वो प्रयत्न करते हैं, शांति बनाए रखने का हर मतलब वो कोशिश कर रहे हैं, लेकिन उनको प्रशासन चलाने में कहीं ना कहीं गड़बड़ हो रही है, जिस वजह से एक ऐसा एक ऐसे लोग हैं, समुदाय तो नहीं कहूंगा, एक ऐसे लोग हैं जो उस देश में एक ऐसी जगह रहने के लिए मजबूर हैं जहां पर सरकार ध्यान नहीं दे रही है, जो जिन जिस कारण वहां पे गरीबी बढ़ गई है, लोग भूखे मर रहे हैं। अब यार होगा क्या उस कंडीशन पे, अब लोग अगर भूखे मर रहे हैं, उनके ऊपर सरकार ध्यान नहीं दे रही है, तो ऑब्वियसली वहां पे अपराध बढ़ेगा, लोगों के पास और कोई चारा बचेगा नहीं, वहां पर लोग कत्ले आम हो गए, या फिर ज्यादा से ज्यादा वहां पर कोई ऐसा निकल कर आएगा जो ये कहेगा अगर सरकार हम पे ध्यान नहीं देती है तो हम अपना एक अलग देश बना लेते हैं। तो वो सारी चीजें इसके अंदर दिखाई गई हैं। अब ये सारी चीजों को दिखाया गया है दो बहनों के जरिए, एक जो बड़ी बहन है Vi और एक जो उसकी छोटी बहन है पाउडर, जो बाद में Jinx या फिर कहूं इसका एक दूसरा नाम होता है Jinx, तो इन दोनों नाम काफी ज्यादा फेमस होती है।
ये वाला जो करेक्टर है पाउडर या फिर कहूँ Jinx वाला, जो इसका सेकंड एक जो पर्सनैलिटी होती है ना एक इंसान के अंदर कि हाँ भैया एक पर्सनैलिटी में अच्छा है, एक पर्सनैलिटी में काफी ज्यादा खतरनाक है। तो Jinx की पर्सनैलिटी काफी खतरनाक है, पाउडर की अच्छी है, वो क्यूट है। और ये जो पर्सनैलिटी है Jinx वाली काफी ज्यादा आप लोगों के ऊपर प्रभाव डालेगी। अब ये इसलिए बोल रहा हूं क्योंकि उसने मुझ पर डाला। जैसे ये एपिसोड देखकर हटता हूं जिसमें Jinx का काफी ज्यादा दिखाया जाता है, उसका बिहेवियर दिखाया जाता है, तो लगता है कि यार हम कहीं ना कहीं उसके तरीके से रिएक्ट कर रहे हैं। और इस चीज को बहुत बखूबी से, बहुत जबरदस्त तरीके से एनिमेशन के थ्रू हमें दिखाया गया। इतनी जबरदस्त एनिमेशन मुझे लगी है यार, मतलब जो उसका एक करेक्टर जो है Jinx का, वो काफी ज्यादा मतलब पजल है, मतलब पजलिंग बोले तो अशांत है, उसको समझ नहीं आ रहा कि कौन सच बोल रहा है कौन झूठ बोल रहा है, उसे क्या करना चाहिए क्या नहीं करना चाहिए, तो काफी ज्यादा वो कंफ्यूज है। और उस कंफ्यूजन को जिस तरीके के एनिमेशन वहां डाली गई है वो बड़ा डरावना भी बनाता है, हमें देखने में बहुत अच्छा लगता है। तो एनिमेशन की तरफ से तो भैया आप संतुष्ट रहना कि बहुत बढ़िया एनिमेशन देखने को मिलेगी। और दोनों बहनों में बहुत प्यार होता है, लेकिन सिचुएशन ऐसी क्रिएट हो जाती है कि भाई दोनों बहनें अलग हो जाती हैं। अब एक बहन जब जो छोटी बहन होती है उसको बहुत लाड प्यार चाहिए होता है, लेकिन जब वो अलग होती है तो एक अलग ही करेक्टर उसका बन के आता है, काफी ज्यादा ये बुरी बन जाती है। अब टेंशन ना लो कि भैया मैं ये इतनी सारी चीजें आप लोगों को बता दी, अरे आपने तो सारा सत्यानाश कर दिया, हमारा इंटरेस्ट खराब कर दिया। नहीं, ऐसा नहीं है। ये सारी चीजें आपको ट्रेलर में देखने को मिलेंगी। मैंने इसका ट्रेलर देखा, अच्छे से देखा भैया कि इसके अंदर क्या-क्या चीजें हैं जो बताने की हैं वो बता देते हैं। थोड़ा बहुत एडिशनल मिर्च मसाला मैं भी डाल लूंगा अपनी तरफ से, ताकि आप लोगों को ये सीरीज देखने में मजा आए, इंटरेस्ट क्रिएट हो, ना कि खत्म हो। तो मेरा मेन फोकस यहां पर आपका इंटरेस्ट बनाने में है, क्योंकि मुझे पसंद आई है तो मैं चाहूंगा कि आप लोग भी इसको देखें। और ये जो दोनों बहनें हैं ये उसी क्षेत्र से आती हैं जहां पर सरकार ध्यान नहीं दे रही है, तो इनको नफरत है उस सरकार से, उस सिस्टम से, उस काउंसलर से जो इनको मतलब चला रहे हैं, उनसे सही ढंग से चलाया नहीं जा रहा। अब ये जो सूट बूट पहनकर जो ये काउंसलर बन के बैठे हैं, इतने सुंदर सुंदर कपड़े इन्होंने पहन रखे होते हैं, जैसा एनिमेशन में हमें दिखाया जाता है, तो यहां पर उनके अंदर भी पॉलिटिक्स चल रही है, वो खुद भी अपनी सीट के लिए या दूसरे को हटाने के लिए ये सारी चीजें वहां पर देखने को मिल जाती हैं, जो काफी ज्यादा इंटरेस्टिंग इस सीरीज को बना देता है। देखो यार, इस सीरीज में कोई कॉमेडी तो है नहीं, आपको कहीं हंसी आ जाए कुछ ऐसा नहीं, इसमें एक स्टोरी है, वेल मेड, एक वेल बैलेंस स्टोरी है, जहां पर हमें बहुत अच्छे से एक ऊंच और नीच का जैसे होता है ना कि अमीर वर्ग और एक गरीब वर्ग जो ध्यान नहीं दे रहे हैं, दोनों के बीच में जो लड़ाइयां हो रही हैं, जो ये एक आइडियोलॉजी इसके अंदर देखने को मिल रही है वो काफी इंटरेस्टिंग लगती है। उसके ऊपर पॉलिटिक्स हमें देखने को मिलती है, जो टेक्नोलॉजी है, लोग नशे में चूर हो रहे हैं, फिर जो टेक्नोलॉजी उसके साथ एक तड़का लगाया गया है इसमें जादू का। <laughs> खैर ये क्या चीज है तो आप ये सीरीज देखोगे तभी पता चलेगा। और भी काफी ज्यादा इसके अंदर चीजें इन्वॉल्व हैं, जो मैंने तो एक तरीके से ऊपरी ऊपरी ही बताया है कि क्या होने वाला है। आ, काफी अच्छा लगेगा जब आप ये सीरीज देखोगे, दोनों बहनों का आपस में जैसे कि टकरा रही हैं, एक टाइम आएगा जब दोनों मिलेंगी या फिर वो जुदा होंगी। क्या ये सब चीज़ें तो आप लोगों को तभी सीरीज में देखने को मिलेगा। इससे ज़्यादा बोल दिया तो भैया यहाँ पर मुझे गालियाँ पड़ जाएंगी। खैर डिसलाइक कितनी आएंगे वो तो देखो मैं ही पता, मुझे ही पता होता है, आप लोगों को वैसे पता नहीं होगा, ये पता नहीं क्या चल रहा है, डिसलाइक भी हटा दिया। खैर हमारे लिए अच्छा है शायद ये। और जैसा कि देखो मैंने स्टार्टिंग में कहा कि मुझे एनिमे जो मैंने सीरीज देख रहा था, अभी काफी टाइम हो गया नहीं देखी है, लेकिन एक इंतजार है एक ऐसे ही चीज का था कि भैया शायद ही आ रही है मुंह से, तो मतलब वो चीज देखूं ना यार, एक संतुष्टि पड़ी कि दिल में आए कि यार हाँ ये वाली इसका इसका इंतजार था यार, ये देखनी थी, ये हटके थी, मतलब मेरे सामने तो कुछ नहीं है, एक एक्टिंग कर रहा हूं मैं, तो वो वाली चीज मुझे इसमें देखने को मिली है। और डेफिनेटली जब आप इसको एक बार ट्राई करेंगे आपको थोड़ा पेशेंस तो रखना पड़ेगा ना। मुझे तो फिलहाल ये फर्स्ट सेकंड ये दो एपिसोड जब मैंने इसको देखे थे ना तो मुझे अच्छी लगने लग गई थी, फिर मैंने इसको अच्छे से कंटिन्यू किया था, मैंने कोई भी चीज मिस नहीं की, प्रॉपरली आराम से बैठ के कोई स्किप किए बिना हर चीज मैंने देखी है। अब देखो इतना सब चीजें अच्छी होने के बाद स्टोरी अच्छी है, एनिमेशन काफी अच्छी है, इन सब के ऊपर तड़का लगा देती है एक और चीज, मतलब बढ़िया और चीज बना देती है इसका म्यूजिक। भाई इतना अच्छा म्यूजिक है उसका, जैसे जो सॉन्ग इसके अंदर जो स्टार्टिंग का ही चलता है वो इतना बढ़िया लगा मुझे। मैंने बाद में उसको यूट्यूब पे सर्च किया और उसको फिर से सुना मैंने अलग से, और अभी भी सुन रहा हूँ, मतलब अभी वीडियो बनाते तो नहीं सुन रहा हूँ, मतलब कहने की बात आती है ना, सुन रहा हूँ मैं इसको अलग से सुनता भी हूँ, तो इतना मुझे अच्छा लगा है। तो म्यूजिक की तरफ से भी बहुत बढ़िया ध्यान दिया गया है, यानी बहुत वेल मेड एक सीरीज आपको देखने को मिलेगी यहाँ पे। और जो इसके फर्स्ट सीजन की जो एंडिंग दिखाई गई है, जो इसका लास्ट एपिसोड जो देखने को मिलता है, जिस तरीके की जो मतलब बताना चाहिए नहीं बताना चाहिए, मतलब जो उसके अंदर किया गया, आपको लगता है कि यार अब क्या होगा यार, दिल में सवाल उठता है यार आगे का एपिसोड तो डाल दो यार। तो थोड़ा सा सब्र करना क्योंकि इसका सेकंड सीजन अनाउंस किया जा चुका है, वो आ जाएगा थोड़े टाइम में, आ, मुझे भी नहीं पता वो कब तक आएगा, लेकिन अनाउंसमेंट हो चुकी है, आपको पता हो तो प्लीज कमेंट कर देना। तो मेरी तरफ से तो भैया इस सीरीज को मैं देना चाहूंगा नाइन आउट ऑफ टेन। अगर आप लोगों ने इसको देख रखा है तो प्लीज कमेंट करना कि आप लोगों को कैसा लगा, और नहीं देखा है तो एक बार जस्ट ट्राई करके देखो यार, मे भी आप लोगों को पसंद आए। देखिए यार आप मेरे साथ एग्री हो ये जरूरी नहीं, आपका मतलब माइंडसेट अलग हो सकता है, आपको कुछ चीजें अलग लग सकती हैं, मेरे को ये चीज अच्छी लगी है तो जरूरी नहीं कि आगे यार तेरे को तो ये पसंद आई है तो बहुत कुछ इसमें था नहीं, हमें तो बिल्कुल पसंद नहीं है। तो ये अपना अपना एक अलग मत होता है। अगर सभी इंसान एक जैसे हो जाएंगे तो फिर तो दुनिया बोरिंग हो जाएगी ना, सभी अलग अलग चलते हैं तभी इंटरेस्टिंग बनती है। ज्ञान की बात दे रहा हूँ यहाँ पे मैं। तो जिन्होंने नहीं देखी है तो एक बार जस्ट ट्राई करके देख लेना, जिन्होंने देख ली है तो कमेंट कर देना यहाँ पर। और इस ये इंग्लिश में है, काफ़ी सारे सब टाइटल हैं, जो भी मर्जी आपको पसंद हो वो सब टाइटल लगा लेना। खैर अपने को तो इंग्लिश ही समझ आती है तो इंग्लिश में इंग्लिश सब टाइटल भी चल रहे थे वहाँ पे, सारी चीज़ें बढ़िया से समझ में आई थी। हाँ तो अब न्यूडिटी की बात करते हैं तो इसमें नहीं है, थोड़ा बहुत ही हल्की झलक है, वो भी मतलब झलक है, क्लियरली कुछ नहीं है वहां पे। वायलेंस की बात करूं तो हाँ है, लेकिन वो भी क्लियरली नहीं दिखाया गया है। तो एक परेशान तो जरूर करेगी क्योंकि डिस्टर्ब करेगी। जो ये एक जो एक सिटी जो इसके अंदर दिखाई गई, जो गरीब तबका जो बाहर आता है अपने अपनी गरीबीपन से बाहर निकलने के लिए, जो अपराध उसके अंदर हो गए हैं, जैसे करेक्टर वहां पर दिखाए गए हैं, तो उसको देखकर थोड़ा बहुत तो डिस्टर्बेंस आपको जरूर होगा। तो बच्चों के लिए तो बिल्कुल भी ये नहीं है। तो आप अगर देखें तो प्लीज बाद में देखें तो प्लीज बता देना, यहाँ पर आके मतलब फिर से देख लेना। तो बस आज के लिए इतना ही रखते हैं इस वीडियो में। Thanks for watching this video. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।